साथी नमस्कार मैं रामझीद पठेल आप सबको बता देना चाहता हूं कि विक्टी ववव का जो सरकूलर आया है किसको इस्थाई कड़ नहीं करना किन पदों को नियमेत करना इं और कितने वर्स तक कि शेवा को करना भू यह चीजह का खुलासा वैसे हो रहा है मान नहीं कर वा रहें आदर नहीं कर वा रहें इस तरीके से इस तरह कि आपको मिटी मिटे मैसेज और कई सब्सक्राइब नहीं वादा किया था कि हम लोग एक लाग दस्जार नी तमाम समीदा कर्मियों इस सर्कूलर नौवर्स के सर्कूलर के तैथ भी लगबग सतर परसेंट अस्टी परसेंट लोगों का सेलेक्शन नहीं हो रहा है और हम कहते ना चाहते हैं अगले चुनाब तक कि पहले हो चुकी है लेकिन आपको घरों से निकलना पड़ेगा साथियों जो लोगों ने आपको विस्वास और जूटे ब्रहम में रखा उनको भी कह देना चाहते हैं चाहिए वो विदाय का चुनाब लड़ें चाहिए एंपी का लड़ें चाहिए उनके साथ में लगने वा लोगों के घर पे भी धड़ना देंगे जिन लोगों ने जिम्मेधारी ली ती क्योंकि मुझे आज बड़ा दुख है पंचा सिक्षेक विद्यले साइक संका सहीं से कोना किनाते सबसे ज्यादा में की रास्तान सरकार को जगाने का काम हमने किया लगा था पिसले लंबे समय लड़ा है लड़ी लेकिन आज 45 साइग साइक साइग साइड़ दूरे हैं बिल्कुल दूरे राने वाले सरकारों को भूप सापर आने वाली सरकारों को ने लड़ा हैं उनके अगले माहां से तनका 2050-2050 होने जारी है और हमारी तनका वह जड़ार तो आम किसी भी सूरत में सरकार को तो बक्सेंगे नी और उन लोगों को भी नी बक्सेंगे जिन लोगों ने जिम्मेदारी लिए इसलिए साथ यू बड़ी आंदोलन के लिए तैयार रहे आपको जस्ट मेसेज मिलेगा आज पूरी संक्टन मोर्चे के लोगर तमाम हमारे संक सरकार के कान खोलने के लिए आप लोग तैयार रहे चाहिए सोसल मीडिया का कैम्पेंगों चक्षिशी वी तरह की बात हो लेकिन आप लोगों को जाती हो लड़ना पड़ेगा मैं इस परश तोर पे कह रहा हूं जिन लोगों ने जिम्मेदारी लिए उन लोगों को भी नी सिंग रामजीत प्रभापता सुमीता मुक्ती मोर्चा राजिस्तान परदेश सिंग होजए राजिस्तान पंचाह सिर्शेग वी देले साइक्सां